Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में जानेंगे जो कि Mechanical Engineering 5th semester में Machine Design का Machine Design का सब्जेक्ट है, उसके विषय में वीवीआई क्वेश्चन जानेंगे कि सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं। 15 प्लस क्वेश्चन का विषय में अध्ययन करेंगे और इसका आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर कहाँ पर मिलेगा और इसका पीडीएफ कहाँ पर मिलेगा, बने रहिए इस वीडियो में, हम बताएंगे, ठीक है। और आप नोट करना है क्वेश्चन को तो आप साथ में कॉपी और पेन लेकर बैठे, नोट करना है तो नोट करिए, नहीं तो आपको पीडीएफ कहाँ मिलेगा मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। बने रहिए वीडियो में। पहले हम लोग देखेंगे क्वेश्चन किस प्रकार के आता है और थोड़ा-थोड़ा मैं बता दूंगा कि क्वेश्चन क्या कहता है, किस तरीके से लिखना है, ठीक है। बने रहिए इस वीडियो में। आइए देखते हैं हम लोग कि पहला क्वेश्चन हम लोग का क्या है कि मशीन पार्ट को डिजाइन करते समय फेल्ट करने वाले कारकों को समझें और डिजाइन एवं इसके प्रकार को समझें, ठीक है। कहने का मतलब ये है फ्रेंड इस क्वेश्चन में कि डिजाइन के कौन-कौन से पार्ट होते हैं और डिजाइन फेल कैसे होता है उसके विषय में अध्ययन करना है और डिजाइन को समझाना है, ठीक है। डिजाइन क्या होता है, किस प्रकार के होता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि तनाव एकाग्रता से क्या तात्पर्य है तथा सुरक्षा के कारक की अवधारणा को समझाएं और Machine Design समय ध्यान देने वाली बातें कौन-कौन सी है। कह रहा है फ्रेंड इस क्वेश्चन में कि तनाव एकाग्रता को तात्पर्य क्या है तथा सुरक्षा कारक की अवधारणा को समझाएं और Machine Design समय ध्यान देने वाली बातें कौन-कौन सी है। देखिए Machine Design, जो Machine Design पर डिजाइन करते हैं उसमें कौन-कौन सी बातें को ध्यान में रखना चाहिए और सुरक्षा का कारण कौन-कौन सा है, ठीक है, और तनाव एकाग्रता क्या होता है। दूसरा क्वेश्चन ये बोलता है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन ये है कि अधिकतम सिद्धांत, अधिकतम सिद्धांत, तनाव सिद्धांत और अधिकतम सिद्धांत कर्तनीय तनाव सिद्धांत को समझें, ठीक है। फ्रेंड ये हिंदी में क्वेश्चन है क्योंकि बच्चों ने कमेंट किया था कि सर हिंदी में क्वेश्चन बताओ क्योंकि इंग्लिश थोड़ा डीप पड़ रहा है, ठीक है। बता दूं फ्रेंड कि ये मशीन डिजाइनिंग जो है वो न्यूमेरिकल क्वेश्चन ज़्यादा आता है इस तरीके से, तो आप थ्योरी और न्यूमेरिकल दोनों पर ध्यान दोगे आप, ठीक है। चौथा क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित के बारे में लिखें, फैटिग लिमिट एवं केपर क्या होता है, ठीक है, इसका डिफिनेशन लिखना है, आखिर क्या क्या होता है। दूसरा आता, बी आता है इसका कि सहन शक्ति सीमा एवं सहन शक्ति की शक्ति क्या होती है, ठीक है।
और सी आता है कि तन्यता, कर्तनीय और संपीड़न भार, इस तीनों सारे को जो निम्नलिखित बारे में लिखी आया है इसको डिफिनेशन डिफाइन करना है, डिफिनेशन लिखना है। ठीक है फ्रेंड, आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें। किसी प्रकार से वीवीआई क्वेश्चन आने वाले आपको वीडियो प्रोवाइड कराते रहें, जैसे कि आपकी ऑटोमोबाइल का मैंने वीडियो प्रोवाइड कराया था और आने वाली प्रोडक्शन मैनेजमेंट का भी मैं वीवीआई क्वेश्चन का वीडियो प्रोवाइड करूंगा। और ये पहले मशीन डिजाइनिंग का है। ठीक है, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि लाइक करते हैं तो मोटिवेशनल मिलता है। लाइक कर दीजिए इस वीडियो को। ठीक है, डी आता है हम लोग का। इसी प्रकार से फ्रेंड डिफिनेशन लिखना है। ठीक है, ई आता है कि विभिन्न प्रकार के यांत्रिक गुण है। एफ आता है पावर स्क्रू की दक्षता क्या होता है। ठीक है, इसी प्रकार से है फ्रेंड, कर लीजिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। देखिए पांचवा क्वेश्चन है कि शाफ्ट एवं एक्सल में अंतर लिखें और संपीड़न और इसके प्रयोग को लिखें। ठीक है, बने रहे इस वीडियो में। मैं इस क्वेश्चन का आंसर जो देखिए पहले तो मैं बता दूं कि जो कुछ क्वेश्चन है इसमें मैं अपने Mechanical Engineering प्लेलिस्ट बनाकर यूट्यूब में वीडियो डा, डाल दिया हूं। अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो जाकर देख लीजिए। और इसका आंसर, पूरा क्वेश्चन का आंसर कहाँ पर मिलेगा, बने रहिए, मैं आपको बताऊंगा कि इसका क्वेश्चन का आंसर कहाँ पर मिलेगा। ठीक है, तब तक आप नोट करते रहें और देखते रहें। देखिए छठवां क्वेश्चन है कि कुछ संख्यात्मक प्रश्न पर आधारित। देखिए मैं पहले ही बोला कि मशीन डिजाइन का जो सब्जेक्ट है खासकर न्यूमेरिकल आता है, तो जो मेथड विजी है जो पूछेगा उसकी बोला है कि शाफ्ट और डिजाइन, संयुक्त, झुकना और मुड़ना, इसका डायामीटर लिखना है। ठीक है, फार्मूला के साथ डायामीटर लिखना है। मानदंड सिद्धांत, शक्ति एवं कठोरता, ठीक है, बी आता है। कटर एवं नकल जोड़, कुंजी विफलता, कुंजी की विफलता कैसे होती है, ठीक है, इस प्रकार से। आठवां क्वेश्चन आता है फ्रेंड कि जोड़ एवं फाटन का उदाहरण सहित समझें। ठीक है, नौ आता है कि वेल्ड जोड़ एवं इसके प्रकार को लिखें और कपलिंग और दसवां क्वेश्चन आता है कटर जॉइंट और डिजाइनिंग के फेलियर से क्या समझते हैं। ठीक है, ग्यारहवां क्वेश्चन आता है कि कपलिंग से क्या तात्पर्य है, मॉफ एवं फ्लेंज कपलिंग से को समझें।
आप Machine Design को अच्छे से पढ़े होंगे तो आपके लिए ये कुछ भी नहीं है, आप कर लेंगे, ठीक है। मैं बता दूं कि इस ये जो क्वेश्चन है 99% गारंटी देता हूं कि इसमें से क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन है, जैसे कि क्वेश्चन 12 है, इस प्रकार के क्वेश्चन मैं जो बता रहा हूँ वो 5 नंबर में आते हैं। इस क्वेश्चन को जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ फ्रेंड, इस क्वेश्चन को आप अध्ययन कर लोगे तो 45% मार्क्स बन जाएंगे, पहले बता देता हूँ मैं, ठीक है। देखिए इसका 12 नंबर का निम्नलिखित में अंतर लिखना है। 12 नंबर का पहला क्वेश्चन है कुंजी और कटर, कटर को डिफाइन करना है कि क्या अंतर होता है कुंजी और कटर में, कटर एवं नकल जोड़ में क्या अंतर होता है, ठीक है। इसी प्रकार से सब है, आप देख सकते हैं। तेरहवा क्वेश्चन आता है फ्रेंड कि कुंजी एवं इसके प्रकार को चित्र सहित वर्णन करना है, वर्णन करना है आ जाएगा और समझाएं आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार के क्वेश्चन करके चेंज आ जाएगा तो आप लिख लेना, इससे घबराना नहीं, ठीक है। चौथा क्वेश्चन आता है कुंजी की डिजाइन करने की विधि एवं इसकी विफलता को समझाएं, ठीक है। कुंजी को डिजाइन करने में कौन-कौन सी विधि आती है और विफलता को समझाएं, मतलब फेलियर क्यों हो जाता है, ठीक है। रिबिट जोड़ एवं इसका वर्गीकरण समझें। देखिए रिबिट जोड़ कैसे करते हैं, ठीक है। रिबिट जोड़ जो आपने पढ़ा होगा कि जोड़ कितने प्रकार के होते हैं, तो एक परमानेंटली जो आता होता है, एक परमानेंटली जॉइंट होता है और टेम्परेरी जॉइंट होता है, ठीक है। उसी में का ये है, ठीक है। सोलहवां क्वेश्चन है कि रिबिट जॉइंट किस किस कंडीशन में फेल हो सकता है, विस्तार से समझें, ठीक है। रिबिट जोड़ होता है वो किस किस कंडीशन में फेल हो सकता है, विस्तार से समझें। ये इसमें लिखना है कि रिबिट जोड़ हम लोग करते हैं, जो रिबिट जोड़ होता है वो टेम्परेरी जॉइंट होता है, ठीक है। उसी की विफलता को समझाना है। सत्रहवां क्वेश्चन आता है कि थ्रेड जॉइंट इसके प्रकार और फायदे को समझाएं, ठीक है। इसी प्रकार से फ्रेंड क्वेश्चन है हम लोग का, ठीक है। आपने स्क्रीन पर आपने नोट कर लिया भी होगा और स्क्रीन पर आपने देख भी लिया होगा। और मैं बता दूं कि इसका जो पीडीएफ है, ठीक है, इस आंसर का पीडीएफ है और क्वेश्चन का जो पीडीएफ है मेरे टेलीग्राम चैनल में आपको मिल जाएगा। इसका नोट्स, इसका कुछ क्वेश्चनों का मैंने वीडियो बनाकर Mechanical Engineering प्लेलिस्ट में बनाकर मैं डाल दिया हूँ, जैसे कि जॉइंट का प्रकार क्या हो गया, रिबिट वगैरह क्या होता है, ठीक है। अभी तक आप नहीं देखे हैं तो उसको जाकर देख लीजिए। और इसका क्वेश्चन का पीडीएफ और इस सारे क्वेश्चन का नोट्स मेरे टेलीग्राम चैनल में है। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप सर्च करेंगे तो भी आ जाएगा। यूट्यूब चैनल के नाम से है TechnicSciencInfo, ठीक है। अभी तक फ्रेंड आपसे मैं एक छोटा सा और रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑन कर लें कि आने वाली वीडियो इसी तरीके से ऑल सब्जेक्ट हो आपको वी वी आई क्वेश्चन मिलती रहे, ठीक है। और मैं बता दूं आपको कि इसी चैनल के माध्यम से S S C J E, R R B J E, A J E और U P J E, U P J E के जो आप तैयारी करेंगे इंजीनियर हैं, जो कि इलेक्ट्रिक और मैकेनिकल दो ब्रांचों के लिए इस चैनल के माध्यम से तैयारी कराया जाता है, ठीक है। C B T one, C B T दो दोनों सब्जेक्ट जब तक आपकी पूरी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह सारा वन से लेकर जेड तक की सारी डिटेल इस पे बताई जाएगी। और देखिए ऑल क्वेश्चन, इसमें क्वेश्चन जो भी sssscje में आते हैं इलेक्ट्रिक और मैकेनिकल सारे बताए जाते हैं। और मोटिवेशनल शॉर्ट इसी चैनल के माध्यम से मिलता है, जो आप पढ़ते हो तो आपको मोटिवेशनल मिलती रहे। और जीके क्यूज मिलता है जो कि कमेंट करना होता है आपको, जीएस की तैयारी कराया जाता है। और मैं बता दूं कि polytechnic subject bteup news all year student PDF notes Hindi में दिया जाता है इस यूट्यूब के माध्यम से और टेलीग्राम के चैनल के माध्यम से, ठीक है। और ये मेरा यूट्यूब का लिंक है, आप मेरे पीडीएफ में जाओगे तो ये लिंक खुल जाएगा, वहाँ से टैप करके आप इसको सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। आप वीडियो पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और आपको वीडियो ये कैसा लगा कमेंट करके प्यारा सा बताना, और इस वीडियो को लाइक कर लो और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंडों के पास इस वीडियो को शेयर करो कि उन लोग भी ये क्वेश्चन को अध्ययन करें और जानें और अच्छे से पेपर करें, ठीक है। थैंक यू, जय हिंद।